Okay, welcome back to another video. इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं हम वैल्यू एडेड मेथड, यानी तीसरा पॉइंट हमने जो दो इससे पहले डिस्कस कर चुके हैं, income method, expenditure method. Now जब डिस्कस करने जा रहे हैं टॉपिक नाम है आपका वैल्यू एडेड मेथड, जिसको आप आउटपुट मेथड भी कहते हैं। तो इस मेथड में कुछ टर्म्स होते हैं, इसके रिगार्डिंग हम पढ़ेंगे। यानी प्रोडक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से आपके तीन सेक्टर्स होते हैं, primary sectors, secondary sector, tertiary sector या सर्विस सेक्टर। इन तीनों सेक्टर्स में जो भी प्रोडक्शंस होता है उसके बिहाफ पे हम जज करते हैं कि किस तरह से गवर्नमेंट इनकम जनरेट करती है और उसको इनकम मेथड में इंक्लूड करते हैं। तो सबसे पहले चीज़ इसमें आती है आपका वैल्यू एडेड। देखिए वैल्यू एडेड का मतलब क्या होता है। फॉर एग्जाम्पल ये मार्कर है, इस मार्कर को हम बना रहे हैं as a production point of view से हम डिस्कस कर रहे हैं, इस मार्कर को हम बना रहे हैं। तो अभी इसमें हमने एडिटिंग नहीं करी, किस सेंस में कि अभी ये सिंपल एक प्लेन मार्कर है, अभी हमने कुछ भी इसमें लोगो या कोई भी हमने इसमें डिज़ाइन नहीं बनाया। तो वैल्यू एडेड में क्या होता है कि अगर सिंपल फॉर्म में हम इसको सेल कर रहे हैं तो सिंपल ये चीज़ आपकी सेल हो जाएगी, लेकिन वैल्यू एडेड में आपने इसको मॉडिफाई कर दिया। फॉर एग्जांपल हमने किसी पर्टिकुलर कंपनी का लोगो इस पर लगा दिया तो अब इसकी वैल्यू में एडेड हो जाएगा, यानी इंक्रीमेंट हो जाना। जैसे फॉर एग्जाम्पल फॉरेस्ट के अंदर जो भी वुड होती है, जो भी लकड़ी होती है, उसकी एक अलग वैल्यू है। जब आप इसे कन्वर्ट करोगे फर्नीचर में तब इसकी वैल्यू अलग हो जाएगी, यानी यही चीज़ हमारी वैल्यू एडेड बन जाती है। Okay, the next is value of output. Value of output क्या होता है? वैल्यू ऑफ आउटपुट यानी मार्केट में जो भी इस मार्कर की वैल्यू है विद अकाउंटिंग पीरियड, ये चीज़ हमारी वैल्यू ऑफ आउटपुट बन जाती है। इंटरमीडिएट कंजप्शन, इसको अब आईसी बोलते हैं। इंटरमीडिएट कंजप्शन होता है वर्क इन प्रोग्रेस, यानी आप परचेज ऑफ रॉ मटेरियल जो होता है, ठीक है, इसको हम आईसी बोलते हैं। आफ्टर दैट हम बात करते हैं बेटा टोटल सेल या सेल्स। अगर आपको मार्केट में या क्वेश्चन के अंदर दे रखा है टोटल सेल दे रखी है या सेल्स दे रखी है, उस कंडीशन में दो चीजें होती है, एक होता है डोमेस्टिक सेल, एक होता है हमारा एक्सपोर्ट। यानी अगर क्वेश्चन में आपको खाली सेल दे रखी है तो क्या, और हमें ये भी दे रखा है, ये भी दे रखा है, तीनों आइटम दे रखा है, तो उस कंडीशन में किसको लेना है? हमें सेल्स को लेना, इन दोनों को नहीं लेना। लेकिन अगर क्वेश्चन में सेल्स नहीं दे रखी तो उस कंडीशन में हम डोमेस्टिक सेल्स भी लेंगे और एक्सपोर्ट भी लेंगे। यानी केसेस आते हैं कि क्वेश्चन में आपको एक्सपोर्ट भी दे रखा है, डोमेस्टिक सेल्स भी दे रखी है, तो याद करेंगे सेल्स निकालने के लिए हम दोनों को ऐड करेंगे यहाँ पर। लेकिन अगर क्वेश्चन में सेल्स दे रखा है डायरेक्ट और ये दोनों नहीं दे रखा, या आपको अगर इसमें कोई और भी कंटेंट दे रखा है, फॉर एग्जाम्पल सेल्स भी दे रखी है और एक्सपोर्ट भी दे रखा है, उस कंडीशन में आप सेल्स को इंक्लूड करोगे, एक्सपोर्ट को इंक्लूड नहीं करेंगे। I hope you got it, point clear हो आपको। ओके, नेक्स्ट थिंग हम बात करें टोटल परचेज या परचेज की। अगर आपको क्वेश्चन में खाली परचेज दे रखा है तो उसको आप टोटल परचेज एज्यूम करेंगे और उस कंडीशन में क्या काम करेंगे आप, डोमेस्टिक परचेज और इंपोर्ट से आपको कोई मतलब नहीं है। यानी अगर क्वेश्चन के अंदर आपको डोमेस्टिक परचेज और एक्स इंपोर्ट दोनों दे रखे हैं, आप दोनों को ऐड करेंगे, देन आप जाके यहां पर आएंगे। I hope you got it, ये पॉइंट क्लियर हुआ आपको। तो इसमें सबसे पहले आप निकालते हैं वैल्यू एडेड की अगर हम बात करें वैल्यू एडेड की अगर हम बात करें तो आप निकालते हो value of output, output minus IC, यानी इंटरमीडिएट कंजप्शन। तो ये वैल्यू एडेड को मैं इस फॉर्म में भी लिख सकता हूं कि आप इसको ये भी लिख सकते हैं G V A at M P, यानी ग्रॉस वैल्यू एडेड आपको निकालना मार्केट प्राइस पे, तो उस कंडीशन में आप वैल्यू ऑफ आउटपुट में से आईसी को लेस करेंगे, ठीक है। नाउ वैल्यू ऑफ आउटपुट क्या होता है, तो वैल्यू ऑफ आउटपुट में आप लेते हो बेटा sales plus change in stock. Sales के रिगार्डिंग आपको बताया मैंने अभी, सेल्स में क्या क्या किस तरह से होगा, खाली सेल्स दे रखा है, इसे टोटल सेल मानेंगे हम, और अगर इसके साथ अगर आपको डोमेस्टिक सेल दे रखा है तो आप अपने को एक्सपोर्ट इंक्लूड करना पड़ेगा, ठीक है। अच्छा, चेंज इन स्टॉक में क्या चीजें आती हैं, चेंज स्टॉक की हम बात करें, आता है आपका closing stock minus opening stock, ठीक है। क्लोजिंग स्टॉक अकाउंटिंग पीरियड के लास्ट में जो आपका बचता है वो आपका क्लोजिंग स्टॉक कहलाता है। एट द बिगिनिंग जो आपका होता है, स्टार्टिंग में जो होता है उसको आप ओपनिंग स्टॉक करते हैं। स्टॉक का मतलब क्या होता है, अनसोल्ड गुड्स, वो गुड्स जिसको मार्केट में अभी आपने सेल नहीं करा, आपके पास अवेलेबल है, उसको हम बोलेंगे क्या, स्टॉक बोलेंगे। और आईसी, आईसी के रिगार्डिंग हमने बात करा, आप इसको ये बोल सकते हैं परचेज ऑफ रॉ मटेरियल, जो रॉ मटेरियल आप परचेज कर रहे हो इसको क्या बोलेंगे आप, आईसी बोलेंगे। तो I hope you got it. Formula क्या हुआ सिंपल इसका कि GVA MP equals to value of output minus IC. आगे इसको अगर कंटिन्यू करते हैं, देखिए आप सिंपल चीज है, अब इसकी जो भी वैल्यू आएगी, जो भी इसकी वैल्यू आए, आपने इसकी वैल्यू पुट करके इसकी जो वैल्यू आएगी, यानी इसका जो भी समेशन होगा, summation of G V A at M P, ये होता है बेटा हमारा किसके, G D P at M P के, किसके इक्विवेलेंट होगा, G D P at M P के। नाउ क्वेश्चन आया माइंड के अंदर के सर अब क्या करें इसका, भाई क्वेश्चन में आपका आ गया कि कैलकुलेट नेशनल इनकम, जो कि डिस्कस कर चुके हैं लास्ट क्लास में, हमने उसमें डिस्कस किया था कि नेशनल इनकम को हम एन एन पी एफ सी कहते हैं। आपको क्या निकालना है, N N P F C निकालना है, तो क्या काम करोगे, सबसे पहले जी वी एम पी आपने निकाला। जी वी एम पी कैसे निकलेगा, value of output minus I C करके। प्रोसेस आपको बता दें किसके हिसाब से क्या कंटेंट दे रखे हैं, उसके आप सब करोगे। इसका जो भी समेशन होगा वो किसके इक्विवेलेंट होगा, जी डी पी एम पी के इक्विवेलेंट होगा। तो सपोज that इन सबको एड लेस करने के बाद टेन थाउजेंड आ गया, टेन थाउजेंड क्या आ गया हमारे जी डी पी एम पी। नाउ इसकी हम कंपैरिजन करेंगे। कंपैरिजन करने के लिए अलग से वीडियोज मैंने बना रखी है, उसको आप देख सकते हैं, ठीक है। एक चीज और, बार बार वीडियोज का मजा देखने तब आता है जब आपके पास नोटिफिकेशन आती है, और नोटिफिकेशन आने के लिए आपको कुछ एफर्ट्स करने पड़ते हैं, और उन एफर्ट्स को हम शॉर्ट में कहते हैं सब्सक्राइब करना। जी, तो इस चैनल को प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें अगर आप चाहते हैं कि आपके पास इस तरह की वीडियोस आती रहे, और नहीं चाहते तो भी कर लीजिए, क्योंकि नॉलेज जितनी बढ़ेगी उतना ही बेनिफिट है। गॉट इट? सो फंडा क्लियर। तो राइट नाउ क्या करेंगे, इसकी इससे कंपैरिजन कर देंगे और जो आपको है फिर कंपैरिजन में बता ही रखा, आप उसमें निकाल सकते हैं। अच्छा, दूसरी चीज हम देखेंगे अब N V A at F C.
अगर आपको N V A at F C निकालना है तो कैसे निकालेंगे? देखिए अभी हमने निकालना था, सीखा था G V A at M P, ठीक है। तो वही कंपैरिजन, ग्रॉस से जाएंगे नेट पर, माइनस करेंगे डेप्रिसिएशन, वी से वी कैंसिल, ए से ए कैंसिल, एम पी से एफ सी पर जाएंगे, एम पी से एफ सी पर जाएंगे तो माइनस करेंगे आपका एन आई टी, जो कि हम डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। नाउ इस जी वी ए एम पी की जगह क्या मैं ये सब चीजें लिख सकता हूं? Value of output minus IC, और आपका जवाब है हाँ, लिख सकते हैं। Next minus depreciation minus N I T. तो सर ये अनदर एक फॉर्मूला बन गया N V A at F C, ठीक है। यानी एन वी एफ सी अगर आपको निकालना है इसके भी आप पे आप निकाल सकते हैं। तो सर इसका जो समेशन होगा, इसका जो समेशन होगा वो किसके इक्विवेलेंट होगा? यानी summation of N V A at F C किसके इक्विवेलेंट होगा? बेटे ये इक्विवेलेंट होता है आपका N D P at F C. क्या समझे, ये किसके इक्विवेलेंट होगा? N D P at F C के इक्विवेलेंट होगा। I hope you got it. Now तो अब क्या हुआ, आपके सामने दो फार्मूलेज हो गए, एक तो जी वी एम पी के भी यहाँ पे जो हमने यहाँ पे डिस्कस किया कि G V A at M P value of output minus I C, एक बच्चा ये फार्मूला हो गया और एक आपका हो गया ये फार्मूला हो गया। तो इसके भी यहाँ पे आप न्यूमेरिकल्स क्वेश्चंस कर सकते हैं। एक न्यूमेरिकल्स क्वेश्चंस करेंगे तो आपको, ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो जाए। यहां तक पॉइंट क्लियर हुआ जी, यहां तक आपको पॉइंट क्लियर हुआ होगा। अगर कोई भी डाउट हो तो आप डिस्कस कर सकते हैं, कमेंट्स करके पूछ सकते हैं, ठीक है। नाउ अब इस पर एक न्यूमेरिकल्स क्वेश्चन करेंगे। देखिए आपको क्वेश्चन दे रखा है कि value of output equals to thousand crore, depreciation given है आपको fifty crore, N I T given है आपको ट्वेंटी करोड़, आई सी आपको गिवन है ten crore, N F I A given है आपको माइनस टेन करोड़। Now find क्या करना है आपको, आपको फाइंड करना है N N P at F C. You have to find N N P F C. N P F C find करने के लिए तो सबसे पहले क्या काम करेंगे, सबसे पहले आप देखें कंटेंट्स आपको क्या क्या गिवन है, जो कंटेंट्स गिवन है इसके बिहाफ पे हम क्या निकालेंगे। सबसे पहले बेटा हम निकालेंगे N V A at F C. Formula क्या था, value of output minus I C minus dep minus N I T. Now उसकी वैल्यू पुट कर दीजिए। वैल्यू ऑफ आउटपुट दे रखा है आपको 1000, डेप्रिसिएशन गिवन है आपको 50, एन आई टी गिवन है आपको 20, तो उसको लेस कर दीजिए आप, कितना आ गया आपका 970। नहीं, 970 नहीं आया, आपका आया 930 रुपीस करोड़। ठीक है, तो क्या सर ये हमारा आंसर है? नहीं, ये हमारा आंसर नहीं है। अपने को फाइंड क्या करना है, N N P F C find करना है। तो क्या इसका जो समेशन है, किस चीज़ का समेशन इसके इक्विवेलेंट होता है? ये हमारा आया N D P at F C. क्या आया हमारा N D P at F C. तो नाउ हम क्या काम करेंगे, हमको कंपैरिजन करके निकालना है, तो हमें क्या निकालना है, N N P at F C निकालना है। इसकी कंपैरिजन करेंगे हम N D P at F C से, तो कंपैरिजन करेंगे, एन से एन कैंसिल, डी से एन पर जाएंगे, plus N F I A value put कर दीजिए 930 प्लस एन एफ आई कितने आपका माइनस टेन, तो आपका आ गया आंसर 920 crore. I hope you got it, clear और नॉट? अब क्या क्या चेंजेस आ सकते हैं इस क्वेश्चन के अंदर कि सर वैल्यू ऑफ आउटपुट की जगह वो हमें ये चीजें दे दे, दो क्या सेल्स दे दे अलग से, ठीक है, कि सपोज that, uh, आपका 800 करोड़ की सेल हो गई, चेंज स्टॉक आपको दे दे सपोज 200 का, ठीक है, इस तरह से आपको अलग कर सकता है, समझा सकता है। डेप्रिसिएशन एज इट इज रहेगा आपका, एन आई टी की जगह वो आपको ये कर सकता है I T और एस करके, I T सपोज आपका 15 कर दे, I T ने आपका या मान लो 20 कर दे, ठीक है, सब्सिडी 0 कर दे, इस तरह भी कर सकता है आपका। इंटरमीडिएट कंजप्शन को अनदर नेम इसका घुमा के वो दे सकता है परचेज ऑफ रॉ मटेरियल। क्या दे सकता है? परचेज ऑफ रॉ मटेरियल, इसके रिगार्डिंग वो दे सकता है। और आफ्टर that N F I तो हमने डिस्कस कर ही रखा है। एन एफ आई में क्या कहेगा आपका, फीफा माइनस फीटा, इस तरह से वो दे सकता है। तो ये बेटा बेसिक्स आपको टॉपिक्स मैंने न्यूमेरिकल्स का बताया, वैल्यू एडेड मेथड का। आज की वीडियो में फिलहाल हम आपको इतना ही बताएंगे। तीनों मेथड्स हम कर चुके हैं, आज की वीडियो को इंक्लूड करके तीनों मेथड्स में हमने डिस्कस कर चुके हैं। एक बेसिक वीडियो इसके लिए मैंने बना रखा है, बेसिक ट्रिक्स जो है न्यूमेरिकल्स में क्या क्या आएगी वो हम डिस्कस कर चुके हैं। तो सिंपल सा कंसेप्ट है, अब आप इस चीज़ की स्टडी करिए, कोई भी डाउट होता है आप कमेंट्स करके आप पूछ सकते हैं, ठीक है। और इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। So that is all for today. आज के लिए फिलहाल इतना है, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Take care.